पुष्पराज मैं झुकेगा नहीं साला।
हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके और हमारे चैनल Collection Tag में। आज हम बात करेंगे इंडिया की चार बड़ी ओटीटी फिल्मों और box office फिल्मों के बारे में, जिसमें हॉलीवुड की film Spiderman No Way Home, Akshay Kumar और धनुष की फिल्म Atrangi Re, ranveer singh की फिल्म 83 और allu arjun की फिल्म पुष्पा शामिल है। और आपको बताएंगे इन सभी फिल्मों का अभी तक का टोटल ओटीटी कलेक्शन और box office collection कितना रहा, कौन सी फिल्म ने मारी आज ओटीटी प्लेटफॉर्म और box office पर बाजी और कौन बना ओटीटी और box office का सबसे बड़ा सुपरस्टार। तो दोस्तों यह सब जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Collection Tag को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब का बेल आइकॉन प्रेस कर दे, जिससे आपको लेटेस्ट बोनस का box office collection की रिपोर्ट मिलती रहेगी सबसे पहले। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं इस साल की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक कही जाने वाली फिल्म 83 के बारे में। आपको बता दें 83 फिल्म में आपको ranveer singh के साथ दीपिका पादुकोण लीड रोल में दिखाई दी थी और सभी ट्रेंड एक्सपर्ट का मानना था यह फिल्म box office पर रिलीज होकर काफी बड़ा धमाका करेगी और कम से कम इस फिल्म का लाइफ टाइम कलेक्शन 300 करोड़ रुपए से ज्यादा रहेगा। और अगर फिल्म के बजट रिव्यू और ऑफिशियल कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म का बजट जहां 125 करोड़ रुपए से ज्यादा था, वहीं इस फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स ने लगभग 4.5 रिव्यू दिया और रियल स्टोरी पर बेस्ड होने की वजह से इस फिल्म का वर्ड ऑफ माउथ काफी अच्छा रहा, जिस वजह से यह फिल्म अपने पहले दिन इंडियन box office पर 12 करोड़ चौसठ लाख रुपए से ज्यादा की ओपनिंग करने में कामयाब रही, जिस वजह से सभी का मानना कंफर्म हो गया था कि इस फिल्म का लाइफ टाइम कलेक्शन कम से कम 200 करोड़ रुपए के आसपास तो रहेगा। वो फिल्म ने अपने दूसरे दिन भी लगभग 20 से 25% की ग्रोथ पाई। वो फिल्म ने अपने दूसरे दिन 16 करोड़ पंचानवे लाख रुपए कमाए, लेकिन फिल्म के तीसरे दिन संडे होने के बावजूद इस फिल्म के कलेक्शन में काफी ज्यादा कमी देखने को मिली। वो फिल्म ने उम्मीद के मुताबिक काफी कम ग्रोथ पाते हुए 17 करोड़ इकतालीस लाख रुपए के आसपास कमाई की। इसी के साथ इस फिल्म ने अपने चौथे ही दिन इंडियन box office पर दम तोड़ दिया। वो फिल्म ने अपने चौथे दिन इंडियन box office पर 7 करोड़ उनतीस लाख रुपए कमाए, जिस वजह से ट्रेंड एक्सपर्ट काफी ज्यादा हैरान थे। वो फिल्म ने अपने पहले हफ्ते भी अपने बजट से लगभग आधी गुना ज्यादा कमाई करते हुए सिर्फ इकहत्तर करोड़ सत्यासी लाख रुपए के आसपास कलेक्शन किया, जिस वजह से फिल्म का लाइफ टाइम कलेक्शन भी काफी कम रहा। वो फिल्म को box office पर रिलीज हुए लगभग 22 दिन हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक फिल्म आज box office पर 50 लाख से भी कम की कमाई करते हुए सिर्फ 46 लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे इस फिल्म का 22 दिनों का टोटल box office collection 101 crore चौरासी लाख रुपए से ज्यादा रहेगा, जिस वजह से यह फिल्म अपने बजट को भी रिकवर नहीं कर पाएगी और यह फिल्म सबसे बड़ी डिजास्टर फिल्मों में शामिल हो जाएगी, क्योंकि इस फिल्म को लाइफ टाइम box office पर हिट होने के लिए कम से कम 300 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई करनी थी, जिस वजह से प्रोड्यूसर को और डायरेक्टर को इस फिल्म से लगभग 150 करोड़ रुपए से भी ज्यादा का घाटा हुआ। और अगर हॉलीवुड की film Spider Man No Way Home की बात करें तो इस फिल्म को लेकर हॉलीवुड फैंस काफी ज्यादा एक्साइटेड थे और सभी का मानना था यह फिल्म इंडियन box office पर काफी अच्छी कमाई करेगी। लेकिन आपको बता दें यह फिल्म उम्मीद के मुताबिक और भी ज्यादा कमाई करने में कामयाब रही, क्योंकि इस फिल्म को हिंदी, तमिल, तेलुगु और कन्नड़ box office पर रिलीज किया गया था, जहां सभी भाषाओं में इस फिल्म को काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिला और पब्लिक और क्रिटिक्स ने भी इस फिल्म को लगभग 5 में से 5 स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से इस फिल्म के कलेक्शन में काफी जबरदस्त ग्रोथ देखने को मिली। और Spider Man No Way Home film ने अपने पहले दिन इंडियन box office पर रिलीज होते ही बत्तीस करोड़ चौसठ लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की, जो कि अब तक की बॉलीवुड की दो हज़ार इक्कीस में रिलीज हुई सबसे बड़ी ओपनर फिल्म से भी ज्यादा कलेक्शन है। इसी के साथ इस फिल्म के दूसरे दिन के कलेक्शन में उम्मीद के मुताबिक काफी ज्यादा ग्रोथ देखने को मिला। वो फिल्म ने अपने दूसरे दिन बीस करोड़ सैंतीस लाख रुपए कमाए, लेकिन फिल्म के तीसरे दिन क्रिसमस की छुट्टी होने की वजह से और भी ज्यादा ग्रोथ देखने को मिली। वो फिल्म ने अपने तीसरे दिन छब्बीस करोड़ दस लाख रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया। वहीं फिल्म के चौथे दिन संडे होने की वजह से इस फिल्म का कलेक्शन फिर से ज्यादा बढ़ा। वो फिल्म ने अपने चौथे दिन लगभग दस से बारह परसेंट की ग्रोथ पाते हुए उनतीस करोड़ तेईस लाख रुपए कमाए। इसी के साथ यह फिल्म अपने पहले हफ्ते सौ करोड़ रुपए का आंकड़ा आसानी से पार करने में कामयाब रही। वो फिल्म ने अपने पहले हफ्ते एक सौ चालीस करोड़ सत्तावन लाख रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया। लेकिन अगर फिल्म के अभी तक के टोटल box office collection की बात करें तो Spider Man No Way Home film को अभी तक इंडियन box office पर रिलीज हुए उनतीस दिन हो चुके हैं और उनतीस दिन होने के बावजूद यह फिल्म आज काफी अच्छा प्रदर्शन करते हुए पैंतालीस लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे इस फिल्म का उनतीस दिनों का total Indian box office collection दो सौ बारह करोड़ पचास लाख रुपए हो जाएगा और यह फिल्म हॉलीवुड की इंडियन box office पर रिलीज होने वाली सबसे ज्यादा ब्लॉकबस्टर फिल्मों में शामिल हो जाएगी। वहीं अगर इस एपिसोड की तीसरी फिल्म allu arjun की फिल्म पुष्पा की बात करें तो पुष्पा फिल्म में आपको आइकॉन सुपरस्टार allu arjun के साथ रश्मिका लीड रोल में दिखाई दी थी। वहीं पुष्पा फिल्म का बजट था एक सौ पच्चीस करोड़ रुपए। इसी के साथ इस फिल्म को भी हिंदी, तमिल, तेलुगु और कन्नड़ box office पर रिलीज किया गया, जिस वजह से इस फिल्म को लेकर भी काफी जबरदस्त रिस्पॉन्स देखने को मिला। लेकिन फिल्म का पहले दिन का हिंदी कलेक्शन काफी कम रहा। जी आपको बता दें, पुष्पा फिल्म ने अपने पहले दिन हिंदी box office पर सिर्फ तीन करोड़ पचास लाख रुपए से भी कम की ओपनिंग की, जिस वजह से माना जा रहा था यह फिल्म लाइफ टाइम सिर्फ बीस से पच्चीस करोड़ रुपए की कमाई कर पाएगी, जिस वजह से यह फिल्म box office पर फ्लॉप मानी जाएगी। लेकिन इस फिल्म के दूसरे दिन के कलेक्शन में काफी जबरदस्त ग्रोथ देखने को मिली। वो फिल्म ने अपने दूसरे दिन काफी बड़ा धमाका करते हुए चार करोड़ पचास लाख रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया। इसी के साथ यह फिल्म अपने तीसरे दिन संडे को हिंदी box office पर पांच करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई करने में कामयाब रही। लेकिन अगर फिल्म के पहले हफ्ते के कलेक्शन और अभी तक के टोटल हिंदी कलेक्शन की बात करें तो पुष्पा फिल्म ने अपने पहले हफ्ते ही अपने हिंदी डब्ड बजट को रिकवर करते हुए लगभग इक्कीस करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई की। इसी के साथ पुष्पा फिल्म को अभी तक box office पर रिलीज हुए आज अट्ठाईस दिन हो चुके हैं और हिंदी डब्ड फिल्म होने के बावजूद यह फिल्म अपने अट्ठाईसवें दिन यानी आज सतहत्तर लाख रुपए की जबरदस्त कमाई कर रही, जिससे allu arjun की फिल्म पुष्पा का अट्ठाईस दिनों का total Hindi box office collection चौरासी करोड़ इक्कीस लाख रुपए हो जाएगा। और पुष्पा फिल्म प्रभास की फिल्म बाहुबली टू के बाद दूसरी सबसे बड़ी हिंदी डब्ड फिल्म बन जाएगी और allu arjun बन जाएंगे प्रभास के बाद साउथ के दूसरे सबसे बड़े हिंदी सुपरस्टार। इसी के साथ अब बात करेंगे इस एपिसोड की आखिरी फिल्म अतरंगी रे के बारे में। आपको बता दें अतरंगी रे फिल्म को लेकर भी पब्लिक काफी ज्यादा एक्साइटेड थी, क्योंकि इस फिल्म में आपको साउथ के सुपरस्टार धनुष के साथ akshay kumar पहली बार लीड रोल में एक साथ नजर आने वाले थे। इसी के साथ इस फिल्म का बजट था पैंतीस करोड़ रुपए, लेकिन डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर रिलीज होने की वजह से इस फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और काफी अच्छी स्टोरी होने की वजह से इस फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स ने 4.5 स्टार रिव्यू दिया, जिसका फायदा फिल्म के कलेक्शन को हुआ। और फिल्म ने अपने पहले दिन ओटीटी प्लेटफॉर्म के सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए 16 करोड़ 10 लाख रुपए से भी ज्यादा की कमाई की, जिस वजह से इस फिल्म का दूसरे दिन का ओटीटी कलेक्शन और भी ज्यादा बढ़ा। और फिल्म ने अपने दूसरे दिन 19 करोड़ 21 लाख रुपए कमाए, लेकिन फिल्म के तीसरे दिन संडे होने की वजह से माना जा रहा था इस फिल्म का तीसरे दिन का संडे का कलेक्शन काफी ज्यादा बढ़ेगा और ऐसा ही हुआ, क्योंकि फिल्म ने अपने तीसरे दिन संडे को और भी बड़ा धमाका करते हुए इक्कीस करोड़ पांच लाख रुपए कमाए। लेकिन फिल्म का पहले हफ्ते का ओटीटी कलेक्शन और भी जबरदस्त रहा और फिल्म ने अपने पहले हफ्ते अपने बजट से लगभग तीन गुना ज्यादा कमाई करते हुए छियानवे करोड़ चौरानवे लाख रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया। लेकिन अगर akshay kumar की फिल्म अतरंगी रे के अभी तक के टोटल ओटीटी कलेक्शन की बात करें तो अतरंगी रे फिल्म को अभी तक ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज हुए आज बाईस दिन हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक अतरंगी रे फिल्म आज ओटीटी प्लेटफॉर्म पर काफी अच्छा प्रदर्शन करते हुए अठहत्तर लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे फिल्म का अभी तक का टोटल ओटीटी कलेक्शन एक सौ पैंतीस करोड़ सत्तावन लाख रुपए हो जाएगा। तो दोस्तों अभी तक के टोटल कलेक्शन के मामले में तो हॉलीवुड की film Spiderman No Way Home मारेगी बाजी, लेकिन आज के कलेक्शन के मामले में akshay kumar की फिल्म अतरंगी रे का कलेक्शन रहेगा ज्यादा, जिस वजह से akshay kumar बनेंगे ओटीटी के सबसे बड़े सुपरस्टार। वहीं दूसरे नंबर पर रहेगी allu arjun की फिल्म पुष्पा, तीसरे नंबर पर रहेगी हॉलीवुड की फिल्म स्पाइडरमैन और चौथे नंबर पर रहेगी ranveer singh की फिल्म 83। लेकिन अगर आपने इन चारों फिल्मों को देखा है तो आपको इन चारों फिल्मों में से कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा पसंद आई और आप इन चारों फिल्मों में से कौन सी फिल्म को कहोगे सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर और सबसे बड़ी फ्लॉप? ranveer singh की फिल्म 83 को, akshay kumar की फिल्म अतरंगी रे को, हॉलीवुड की film Spiderman No Way Home को या फिर allu arjun की फिल्म पुष्पा को? आपकी राय हमें कमेंट कर जरूर बता। हमारे वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें और जाते जाते आपके और हमारे चैनल Collection Tag को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको लेटेस्ट के box office collection की रिपोर्ट मिलती रहेगी सबसे पहले।